सांप को नमक से घेर दिया जाए तो क्या होगा? क्या होगा अगर आपको अपने मलने का दिन पता चल जाए? दुनिया के सबसे मुश्किल एक्जाम कौन सी है? और क्या कभी आपने सोचा है कि ट्रक का एक टायर ऐसा उठावा क्यूं होता है? और डॉलर का सिंबॉल S क्यूं होता है? ऐसे ही शौकिंग फैक्ट को जानने के लिए वीडियो को देखते रहना लास्ट तक इत्यास में ताज महल को एक नहीं बलकि दो दो बार बड़े बांस के डंडों से कवर किया गया था असल में सफेद पत्तर से बना ताज महल रात में साफ दिखता है इसलिए वर्ड वर्ड टू में ताज महल को जापानी एरफोस का अटैक से बचानी के लिए सरकार ने ताज के गुंबत को बड़े बड़े बांसों से कवर कर दिया ताज दुश्मनों के नजरों से बचा रहे इसके बाद पाकिस्तान के साथ हुई 1965 की लड़ाई के दोरान ऐसा ही किया गया था इस वीडियो में इस आदमी ने एक बच्चे को समझाती हुए साम को एक नमक के सरकल के अंदर रख दिया लेकिन साम बिना किसी डर के इस सरकल को पार कर गया मतलब साफ है कि सामपों के स्किन पर नमक का कोई असर नहीं होता क्या आपको पता है कि दुनिया के सबसे बड़ी बटरफ्लाई कितनी बड़ी है अगर नहीं तो जान लीजिए कि क्विन अलेक्सेंडर बर्ड विंग नाम की ये तितली दुनिया की सबसे बड़ी तितली मानी जाती है तितलीओं की ये स्पीसिज अपने पंखों को 9 से 11 इंचिस तक फैला सकती है अगर आप इस तितली को देखना चाते हो तो आपको गिनी के जंगलों में जाना पड़ेगा क्योंकि ये तितली सिर्फ गिनी के जंगलों में ही पाए जाती है MRS Can की एक रिसर्च में ये बात सामनी आई कि जो लोग रोजाना एक्सरसाइस करते हैं उनका दिमाग उन लोगों से 10 साल यंगर रहता है जो एक्सरसाइस नहीं करते आम तर्क पर आम्ड फोर्सिस माफिया गैंग्स को पकड़ने के लिए हमेशा रेडि रहती है लेकिन World War 2 के दोरान US Navy ने दुश्मनों से अपने देश के कंट्री पॉर्ट्स को बचानी के लिए माफिया गैंग्स के साथ मिलकर एक ऑपरेशन किया था इस ऑपरेशन को अंडर गॉंड ऑपरेशन का नाम दिया गया था चाइना आपने अजीबों गरीब चीजों और खानी के लिए दुनिया भल में मशूर है दसवी सदी के दोरान चाइना में लड़कियों के पैरों की न्यूट्रल ग्रोथ को रोकनी के लिए उनसे इस तरह के लोटर शूस पहना आजाते थे लोगों का मानना था कि इससे लड़कियों जादा खुबसूरत लगती है लेकिन जब इस पैनफुल प्रोसेस से लड़कियों के मौत होने लगी तो उननीसवी सदी में इस पर बैन लगा दिया गया चाइनीज लोगों की इस बेफकूफी के बारे में आप लोग क्या कहना चाहेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं इंसानी शरी एक ऐसी मशीन है जिस पर हर रोज नए-नए एक्सपिरिमेंट किये जाते हैं एक एक्सपिरिमेंट में पता चला कि डैक्टिलोयसिस पॉंटिया नाम की एक ऐसी कंडिशन होती है जिसमें मरीज के पेल का अंगोठा कुट कट कर अलग हो जाता है लेकिन ये क्यूं होता है इसका पता आज तक नहीं चल पाया है आपने एक्सर प्लेज में बड़े-बड़े एक्टर्स को एक्टिंग करते हुए देखाई होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा थियोटर भी है जहां स्टेच पर इंसान नहीं बल्कि बिल्लिया एक्ट करती है इसे साल 1990 में रूस के यूरी कोकला सिर्म ने बनाया था दो मॉस्को कैट थेटर के नाम से मशूर ये थेटर कैट एक्ट के लिए इस प्लैनेट पर एक लोता थेटर माना जाता है क्या आप जानते हैं कि अगर अंगूर को माइक्रोवेम में गर्म किया जाए तो बलास्ट हो जाता है सानिटिस्ट ने एक एक्सपरिमेंट में एक अंगूर को दो हिस्सों में काट कर उसे माइक्रोवेम में जब गर्म किया तो उसमें कुछ ऐसा एक्सपलोशन हुआ बार में उन्होंने बताया कि अंगूल में प्लाजमा होता है जो हीट के साथ रियाक्ट करके उससे स्पार्क निकालता है इसलिए इसे अपने घर में बिल्कुल भी ना ट्राय करें क्या आपने कभी ऐसी music album के बारे में सुना है जिससे space में record किया हो अगर नहीं तो जान लीजिए कि साल 2015 में astronaut Chris Huttfield ने अपनी एक music album release की थी हैरानी की बाद तो ये है कि इस album के सभी गाने उन्होंने space में record किये थे क्या आपको पता है कि इस धर्ती पर सबसे पुरानी चीज़ कौन सी है अगर नहीं तो जान लीजिए कि आज से लगबख 50 साल पहले 28 सिटेंबर 1969 में Australia में Victoria के मर्चिस के पास एक asteroid आस्मान से गिरा था जब बड़े-बड़े scientist ने इस पर research की तो पता चला कि इस पिंड की उम्र लगबख 7 billion साल से भी ज्यादा है यानि कि ये चीज़ इस धर्ती पर सबसे पुरानी है इस धर्ती से भी ज्यादा पुरानी आपने पेडों पर चुडियों का घुसला तो दिखाई होगा पर चुडियों को घुसला बनानी के लिए कही पी भी जगा नहीं मिलती है तो वो ऐसे तारों पर ही अपना घुसला बना लेते हैं और ये जो आप तारें देख रहे हो ये मामूली ताल नहीं है बलकि 11,000 वर् था वहाँ ट्राफिक जाम बिलकुल भी नहीं था साल 1895 में ओहियो शहर में दुनिया का सबसे पहला एक्सिडेंट उस समय हुआ जब दोनों गाडियां ओर स्पीड के चलते टकरा गई हैरानी के बाद तो ये थी कि इस पूरे शहर में केवल दो ही गाडियां थी कि आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे टफेस्ट एक्जाम कौन सा है इंटरनेट पर इसके बारे में सर्च करने पर आपके सामने दो एक्जाम आएंगे पहला गाव काव दूस्तों ये एक चाइनीज एक्जाम है जिसे नैशनल हाय एजूकेशन एंटरंस एक्जाम भी कहा नाम वह डेट ऑफ मैनिफेक्शन के बारे में बताना होता है क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपको अपनी मौत का सही समय पता चल जाए तो क्या होगा अमेरिका के वग्यानिक ने एक रिसेच में पाया कि जिन लोगों को उनके मौत के बारे में पहले जानकारी मिल जात आपसे यही कहूंगा कि आप खूश ही है चाहें आपको अपने मरने के डेट पता हो या ना हो नमबर 15 पेड़ों के नीचे यह पेंट क्यों किया जाता है ऐसा इसलिए किया जाता है क्यूंकि पेंट करने से पेड़ में इंसेक्ट नहीं लगते और पेड़ के ऊपर वाली लेव फटने और टूटने से बच जाती है साती जो पेड को कलर किया जाता है वो फॉरेश डिपार्टमेंट के अंदर आता है जिसका मतलब उसे कोई नहीं काट सकता और जो उसे काटता है उसे पनिश्मेंट सहना होगा और कई बाल यह पेड वाइट रंग होनी के वज़ा से रात को लाइट रिफलेक्ट करते हैं और इससे रात में इस्पेशली हाइवेज में एक्सिदन्ट होनी के चांसिज भी कम हो जाते है नमबर फूटीन आपने नैच्रल हार्ट की साउंड तो जरू सुनी होगी पर क्या आपको पता है कि आर्टिफिशल हार्ट के आवास कु वेश्ट किसी के हातों में ना लग सके क्यूंकि अगर किसी को उनका वेश्ट मिल जाए तो वो उनके हेल्थ की स्टेटस जान सकता है साथी ट्रेवल करते समय वो जिस होटेल में रुखते हैं उसमें भी उनके एक बार जाने के बाद इतनी अच्छी से सफाई होती है कि एक टीम में सिर्फ 6 कंपीटिंग प्लेयर होते हैं जबकि एक रियल अगभी गेम में 15 प्लेयर होते हैं नमबर 11 दोस्तों आप एक बार इस एमेज में लिखे टेक्स्ट को पढ़ो जिसके सभी वर्ड की स्पेलिंग गलत है I'm sure आप इसे पूरी तरह से सही पढ़ लिये होंगे क्योंगि Camrys University के एक रिसर्च में पता चला कि अगर किसी को अच्छे से रिडिंग करना आता है तो सिर्फ वर्ड के फर्स्ट और लास्ट लेटर से बता सकता है कि वो लेटर कौन सा है No matter बाके लेटर केस ओर्डर में अरेंजड हो Number 10 अब जिस चीज़ की इमेज अपने स्क्रीन में देख रहे हो वो इस दुनिया का सबसे पहला ATM मशीन है जो साल 1967 में लंडन में इंस्टॉल किया गया था Number 9 ये चीज़ जो आप देख रहे हो वो कोई ड्रागन नहीं है बलकि एक फ्लावर है जिसका नाम स्नैप ड्रागन फ्लावर है जो किसी ड्रागन की ही तरह दिखता है पर इस स्नैप ड्रागन फ्लावर में एक और इंटरस्टिंग बात ये है कि यह flower अपने jaws को open और close करता है जब आप इसको side से gently squeeze करोगे आपने बहुत सारे chocolates तो देखे होंगे लेकिन आप इस chocolate को देखो यह ऐसा chocolate है जो कि solar system के planet जैसे दिखते हैं और यह सिर्फ जापान में ही पाय जाते हैं क्या आप इस chocolate को खाना चाहोगे? कमेट में ज़रूर बताना नमबल 7 क्या आपको पता है कि यह traffic signal जो आप देख रहे हो वो इस दुनिया का सबसे पहला traffic light है जिसे लंडन में ही साल 1868 में install किया गया था और यह जो इसके arms हैं यह लोगों को रूकने का signal देते थे नमबल 6 आपने आज तक काफी सारे टाइप के राइस तो खाई होंगे जिसे बासमती, ब्राउन राइस, एक्सेटरा पर क्या आप बता सकते हो कि इस दुनिया में कितने टाइप के राइस मिलते हैं नहीं पता तो मैं बताता हूँ कि इस दुनिया में 40,000 से भी ज्यादा अलग-अलग टाइप के राइस मिलते हैं नमर फाय आपको जानके हैरानी होगी कि एक बार साल 2008 में एक चिंपैंजी जिसका नाम अंजाना था वो दो बेबी वाइट टाइगर जिसका नाम मितर और शिवा था वो उन दोनों को लीगली अडॉप्ट करता है और वो उसका पैरेंट बन जाता है और उन्हें राइस करने का फैसला लेता है और पूरी केर के साथ इंसानों की ही तरह उन्हें बढ़ा करता है नमर फोर, साल 2004 में एक स्टड़ी में पाया गया कि अगर आपने प्लांट को म्यूजिक, इस्पेशली क्लासिकल म्यूजिक सुनाते हो तो वो नॉर्मल से जल्दी और अच्छा ग्रो होता है तो अगर आपके घर में भी प्लांट है तो ये ट्रिक का यूज जरूर करना नमर 3, आप इस व्यक्ति के साथ में ये जो चीज देख रहे हो वो को इंसक्त नहीं है, बलकि एक चेस्ट बोड है जी हाँ, ये एक चेस्ट है, जिसका साइज सिर्फ 0.6 इंटु 0.6 इंचिस है और इसे वर्ल्ड स्मॉलेश्ट हैंड में चेस्ट भी माना जाता है नमर 2, क्या कभी अपने सोचा है कि जब ये डॉलर D से शुरू होता है तो इसका साइन S क्यूं है, D क्यूं नहीं तो गाइस मैं आपको बता दू, साल 1770 में ये डॉलर यूनिट Spanish American Merchant अपने ट्रेड में यूज करते थे तब उसको पेसो के नाम से जानते थे और इसका साइन ऐसा था और जब एक से ज्यादा पेसों का यूज किया जाता था जब पेसों के उपर S लिखा जाने लगा पर जैसे जैसे टाइम बीटता गया लेजिनेस के चलते ये साइन ऐसा हो गया फिर P हटा के सिर्फ S को लाया गया और जब ये डॉलर अमेरिका गया तब इसका evolution कुछ इस pattern में हुआ दोस्तों अगर आपने कभी भी कि इनका use क्या होता है तो आपको एक बात जनकर हैरानी होगी कि जो एकसेल इन दोनों टायर को lift करता है उस ट्रक का driver उपर और नीचे lift कर सकता है और driver इसे तभी हवे में lift करते हैं जब ट्रक में load कम हो और जब ट्रक का load ज्यादा होता है तब इसे वो down कर देते हैं इसे ट्रक का fuel भी कम waste होता है और टायर भी ज्यादा दिन तक चलते हैं वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को like कर देना और subscribe करके उस बगल वाले bell icon को भी on कर लेना और आप मुझे social media platforms पर भी follow करना मत भूलना लिंक्स वीडियो के description में मौझूद है